हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल SK Technology 30 पे। तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे IOCL यानी इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड में जो वैकेंसी आउट की गई है आईटीआई ट्वेल्थ ग्रेजुएशन और डिप्लोमा वालों के लिए। तो यहाँ पर टोटल 436 पोस्ट पर वैकेंसी आउट की गई है। तो फ्रेंड्स, ये आपके लिए बहुत ही बड़ी अपॉर्चुनिटी निकल कर आई है। तो अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें। मैं मोबाइल से स्टेप बाय स्टेप आपको फॉर्म फिलअप करके बताऊँगी ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो फॉर्म फिलअप करने में। तो सबसे पहले आपको इसके Official Website पर आना होगा, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। वहां से आप डायरेक्टली इस पेज पर आ सकते हैं। यहाँ पर आएंगे, नीचे आएंगे तो यहाँ से आप इसका ऑफिशियल notification download कर सकते हैं। यहाँ पर टेक्निकल और नॉन टेक्निकल ट्रेड के लिए यहाँ पर वैकेंसी आउट की गई है नॉर्थन रीजन में। तो आप इस पर क्लिक करके आप इसका ऑफिशियल notification download करके रीड कर सकते हैं और यहाँ पर क्लिक करके आप यहाँ से ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स, चलिए थोड़ा शॉर्ट में हम यहाँ पर इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन के डिटेल के बारे में जान लेते हैं, उसके बाद हम यहाँ पर ऑनलाइन प्रोसेस के बारे में बात करेंगे। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हम इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड के ऑफिशियल नोटिफिकेशन पेज पर हैं। इसे आप ऑल इंडिया से अप्लाई कर पाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, हम यहाँ पर देख लेते हैं यहाँ पर डिप्लोमा वालों के लिए कौन कौन से ब्रांच में यहाँ पर वैकेंसी आउट की गई है। तो यहाँ पर टेक्नीशियन अप्रेंटिस मैकेनिकल के लिए, इलेक्ट्रिकल के लिए, इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए, यहाँ पर सिविल के लिए, इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक के लिए और यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए यहाँ पर डिप्लोमा वालों के लिए वैकेंसी आउट की गई है। तो चलिए देख लेते हैं यहाँ पर आईटीआई वालों के लिए कौन कौन से ट्रेड में यहाँ पर वैकेंसी आउट की गई है। तो आप यहाँ पर नीचे आएंगे तो आप यहाँ पर से देख सकते हैं यहाँ पर आईटीआई वालों के लिए फीटर ट्रेड में वैकेंसी आउट की गई है, इलेक्ट्रीशियन, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक के लिए और इंस्ट्रूमेंटेशन मैकेनिक के लिए और यहाँ पर मैकेनिस्ट के लिए वैकेंसी आउट की गई है। चलिए यहाँ पर नीचे देख लेते हैं ग्रेजुएशन के लिए यहाँ पर कौन से पोस्ट पर वैकेंसी आउट की गई है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ट्रेड अप्रेंटिस अकाउंट के लिए यहाँ पर ग्रेजुएशन वालों के लिए वैकेंसी आउट की गई है। यहाँ पर data entry operator fresher apprentice और यहाँ पर डाटा एंट्री ऑपरेटर, यहाँ पर स्किल सर्टिफिकेट होल्डर, यहाँ पर बारहवीं वालों के लिए वैकेंसी आउट की गई है। यहाँ पर टोटल 436 पोस्ट पर वैकेंसी आउट की गई है। तो फ्रेंड्स, आप इस पीडीएफ को डाउनलोड करके अच्छे से रीड कर लीजिएगा कि आप एलिजिबल हैं कि नहीं। तो फ्रेंड्स, अगर आप एलिजिबल है, अप्लाई करना चाहते हैं तो चलिए अब हम देख लेते हैं इसे आप अप्लाई कैसे करेंगे। अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको इसके Official Website पर आना होगा, उसके बाद आप यहाँ पर क्लिक करके आप ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको सिंपली नॉर्थन रीजन पर क्लिक करना है क्योंकि नॉर्थन रीजन में ही वैकेंसी आउट की गई है। आप देख सकते हैं यहाँ पर नॉर्थन रीजन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं, यहाँ पर गाइडलाइन दिया गया है रजिस्ट्रेशन करने के लिए। यहाँ पर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करके आप यहाँ से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। यहाँ पर प्रिंट डाउनलोड एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक करके आप यहाँ पर जो फॉर्म फिलअप करेंगे उसका प्रिंट निकाल सकते हैं। यहाँ पर एडमिट कार्ड का आप प्रिंट निकाल सकते हैं। यहाँ पर कॉल लेटर का आप प्रिंट निकाल सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, हमें सबसे पहले रजिस्ट्रेशन कर लेना है तो हम यहाँ पर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन पर क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद आपके सामने यहाँ पर इंफॉर्मेशन का ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर जो जो भी डॉक्यूमेंट दिए गए हैं, यहाँ पर फोटो आपका और यहाँ पर सिग्नेचर, यहाँ पर सारे documents, PAN card, Aadhaar card, आपको सारे यहाँ पर पहले ही डॉक्यूमेंट रेडी कर लेने हैं। यहाँ पर पाँच के बी से सौ के बी के बीच जिसका साइज होना चाहिए और यहाँ पर जे पी जी या तो जे पी ई जी या तो जी I F या तो पीएनजी फॉर्मेट में होना चाहिए। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर से रीड कर लीजिएगा इसे, उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पर कंफर्म डिटेल पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना ईमेल एड्रेस फिलअप कर लेना है, ईमेल आईडी, और उसके बाद यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर फिलअप करके आपको सिंपली यहाँ पर सबमिट पर क्लिक कर लेना है। सबमिट करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, जिसके माध्यम से हम आगे का प्रोसेस के बारे में बात करेंगे। यहाँ पर आपको अपनी ओटीपी यहाँ पर फिलअप करके उसके बाद यहाँ पर आपको सिंपली सबमिट पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने हाई स्कूल के मार्कशीट के अनुसार यहाँ पर अपना नेम इंटर कर लेना है। अगर आपका मिडिल नेम है तो मिडिल नेम इंटर कीजिए और यहाँ पर लास्ट नेम इंटर कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर अपने फादर, मदर, हस्बैंड नेम, जिसका नेम आप यहाँ पर देना चाहते हैं यहाँ से आप उससे सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर उनका नेम फिलअप कर लीजिएगा। यहाँ पर उनके साथ आपका रिलेशन यहाँ पर फिलअप हो जाएगा। उसके बाद नीचे आएंगे तो आपकी जो भी यहाँ पर जेंडर है, मेल है फीमेल, यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ से अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेना। हाई स्कूल के मार्कशीट के अनुसार यहाँ पर कैलेंडर दिया गया है, वहाँ पर क्लिक करके आप अपना यहाँ पर ईयर और यहाँ पर मंथ और डे यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद नीचे आएंगे तो आपकी जो भी कैटेगरी है आप यहाँ पर से क्लिक करके वहाँ से अपनी कैटेगरी सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ अगर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है तो यहाँ पर आप सब कैटेगरी अपने सेलेक्ट कर लीजिएगा, जो भी आपके अंदर डिसेबिलिटी हो। अगर आप यहाँ पर पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है तो, नहीं तो आपको नन पर ही रहने देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना डिसिप्लिन आप एप्लीकेशन सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर जिसके लिए भी आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, यहाँ से आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। अपने क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग यहाँ पर जिसके लिए आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आप जहाँ भी अपना एग्जामिनेशन सेंटर चाहते हैं वहाँ पर वो सिलेक्ट कर लीजिएगा। नीचे आएंगे तो आपका अपना यहाँ पर हाईएस्ट तो यहाँ पर क्वालिफिकेशन यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। यहाँ पर आपने जो भी सिलेक्ट किया है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर हो जाएगा। उसके बाद जितना भी आपने मार्क स्कोर किया है, आपने जो भी क्वालिफिकेशन आपका जो है, आपने आईटीआई किया है, डिप्लोमा किया है, उसमें जितना आपका मार्क आया है यहाँ पर फिलअप कर लीजिएगा। उसके बाद ईयर ऑफ पासिंग आपको यहाँ पर फिलअप कर लेनी है। यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं आप ईयर ऑफ पासिंग, डे और मंथ आपको यहाँ पर दिया गया है, आप यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना mobile number, email address fill up कर लेना है। नीचे आएंगे तो आपको अपना यहाँ पर परमानेंट एड्रेस और यहाँ पर प्रेजेंट एड्रेस दोनों फिलअप कर लेना है। तो आपको यहाँ पर एड्रेस, यहाँ पर सिटी, स्टेट, यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट आपको फिलअप कर लेनी है और यहाँ पर आपको अपना पिन कोड फिलअप कर लेना है। अगर आपका परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस दोनों सेम है तो आप यहाँ पर सेम एंड एबो पर क्लिक करके यहाँ पर दोनों फिलअप कर लीजिएगा। अगर अलग अलग है तो आप यहाँ पर क्लिक नहीं करेंगे, फिलअप कर लेंगे। उसके बाद नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर अपने बैंक का डिटेल देना होगा। यहाँ पर कोई कंपलसरी नहीं है, लेकिन अगर आप देना चाहते हैं तो यहाँ पर बैंक अकाउंट नंबर, यहाँ पर बैंक नेम, आईएफएससी कोड यहाँ पर आपके पासबुक पर दिया रहेगा, आईएफएससी कोड और पैन नंबर या तो आधार नंबर, दोनों में से जो भी आप देना चाहते हैं यहाँ पर दे सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं, जो जो भी यहाँ पर दिया गया है। आपको सबसे पहले यहाँ पर अपना फ़ोटो अपलोड करना है। यहाँ पर चूज फाइल पर क्लिक करके अपना फ़ोटो अपलोड कर लीजिएगा। यहाँ पर दिया गया है जेपीजी या तो जेपीईजी फॉर्मेट या जीआईएफ, सारे फॉर्मेट दिए गए हैं। यहाँ पर साइज दी गई है पाँच के बी से सौ के बी के बीच होना चाहिए आपका यहाँ पर फोटो। और इसी प्रकार आप यहाँ पर सिग्नेचर अपलोड कर लीजिएगा। यहाँ यहाँ पर जो आप क्वालिफिकेशन मार्कशीट अपलोड करेंगे, टेंथ की मार्कशीट अपलोड करेंगे, यहाँ पर पैन कार्ड, आधार कार्ड जो भी आप अपलोड करना चाहते हैं अपलोड करेंगे तो यहाँ पर जब आपका मैच हो जाएगा तो यहाँ पर ग्रीन कलर का हो जाएगा। आप देख सकते हैं मैंने अपलोड कर दिया है।
उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पर नीचे आना है, यहाँ पर जो कैप्चा कोड दिया गया है कैप्चा कोड आपको यहाँ पर फिलअप कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर प्रीव्यू पर क्लिक कर लेना है। फ्रेंड्स यहाँ पर प्रीव्यू पर क्लिक करके आपको चेक कर लेना है। प्रीव्यू पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपका सारा डिटेल्स हो रहा है, आप यहाँ पर से चेक कर सकते हैं। अगर यहाँ पर आप चेक कर लीजिएगा सब ओके है तो आपको यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन पर क्लिक करके आपको यहाँ पर सिंपली यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करना है। लेकिन आप पहले चेक कर लीजिएगा, अगर यहाँ पर कुछ भी आपको गलत दिखे या कुछ भी आपका सही नहीं हो तो आप यहाँ पर एडिट पर क्लिक करके पहले उसे करेक्शन कर लीजिएगा, क्योंकि बाद में सबमिट पर क्लिक करने के बाद आप कुछ भी करेक्शन नहीं कर सकते हो। फ्रेंड्स तो अच्छे से चेक कर लीजिएगा, अगर सब ओके हो तो आप यहाँ पर क्लिक कर लीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर फाइनल सबमिट पर क्लिक कर लेना है। सबमिट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा मैसेज आ जाएगा। अगर आप कुछ करेक्शन करना चाहते हैं तो अभी भी कर सकते हैं, नहीं तो यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक करने के बाद आप कुछ भी करेक्शन नहीं कर सकते। तो पहले आप चेक कर लीजिएगा, उसके बाद आप यहाँ पर ओके पर क्लिक कर लेंगे। सबमिट करने के बाद आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा, देख सकते हैं यहाँ पर आपका फॉर्म सबमिट हो चुका है। अब आप यहाँ पर सिंपली यहाँ पर प्रिंट पर क्लिक करके इसका फाइनल प्रिंट आउट निकाल सकते हैं या पीडीएफ में आप अपने मोबाइल में सेव कर सकते हैं इस पीडीएफ को। तो देख सकते हैं आपका फॉर्म यहाँ पर फाइनल प्रिंट आउट करने के बाद ऐसा शो होगा। तो फ्रेंड्स अगर आप एलिजिबल है, अप्लाई करना चाहते हैं तो ज़रूर अप्लाई कीजिए। इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए कोई भी फीस पेमेंट आपको नहीं करना है। अगर आप इसे अप्लाई करना चाहते हैं तो पहले यहाँ पर जो जो भी डॉक्यूमेंट दिए गए हैं, यहाँ पर जिस भी फॉर्मेट में और जिस भी साइज में पहले आप उसे रेडी कर लीजिएगा, ताकि आपको फॉर्म फिलअप करते वक्त कोई प्रॉब्लम ना हो डॉक्यूमेंट अपलोड करने में। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, क्योंकि ऐसी ही यूजफुल वीडियो लेकर मैं आती रहती हूँ। अगर कोई आपको प्रॉब्लम हो तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।